जैसरी किष्णा मैं हूँ नरेंदर अगरवाल और आप देख रहे हैं नरेंदर अगरवाल यूट्यूब चैनल जिन्दिगी में हमारे साथ कई समस्याइ आती है और कई बार हमें ऐसा लगता है कि इन समस्याओं का कोई अंत नहीं है कोई समाधान नहीं है लेकिन कई बार समस्याइ वास्ताओं में उतनी बड़ी नहीं होती है जितनी की हम समझ लेते हैं आईए इसी चीज को समझाने वाली एक छोटी सी लगू कता आपके साथ शेयर करते हैं एक बार एक राजा, एक राजा होता है, उस राजा के कोई संतान नहीं होती है, समय बीटता जाता है राजा की उम्र ढलती चली जाती है, राजा भहुत प्रयास करता है कि उसे कोई बच्चा प्राप्त हो जाए, उसके कोई संतान हो जाए, कई हकीमों को, कई वैद्य को राज ने दिखाया कई प्रकार के इलाज लिए लेकिन नतीजा शुन्य ही रहा जब राजा ने सारे प्रयास कर लिए और ठक गया तो राजा को चिंता होने लगी चिंता सतने लगी कि अब अब मेरे बाद यह इतना विसार राजपाट कौन संभलेगा मेरी प्रजा का क्या होगा रा एक दिन राजा को एक उपाई सुझा राजा ने महल के भीतर एक नया महल बनवाया और उसके मुख्ये द्वार पर बीजगनित का एक सूत्र लिखवा दिया गया पूरे राज्ये में मुनादी पिटवा दी गई धोल ढमाकों के साथ मुनादी करवा दी गई कि जो भी व्य पिटि राजा के ने महल के दरवाजे पर लिखे गए सूत्र को हल कर लेगा उसके बाद ही ये द्वार खोला जाएगा अब पूरे राजे में बड़े बड़े गणितग्ये बड़े बड़े विद्वान राजा के पास पहुचने लगे सबी विद्वान सबी गणितग्ये उस दर्वाजे के पास गए, उस सूत्र को हल करने का हर संभव पर्यास किया, मगर किसी भी विद्वान के दुआरा वो हल नहीं हुआ, अब राजा की चिंता और बढ़ने लगी, कुछ दिन पर्यास करने के बाद में विद्वान लोग भी आना बंद हो गए, अब राजा के पास, अब राजा को कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था, तो उसने अपने आसपास के राजियों में भी धिंडोरा पिटवा दिया, प्रलोबन दिया, कि जो भी विक्ति इस सूत्र को हल कर देगा, वो महल उसी का हो जाएगा, अब राजा के पास, और भी कई लोग आए, लेकिन कोई भी हल नहीं कर सका, धीरे धीरे लोग आना कम हो गए, एक दिन की बात है, उस सूत्र को हल करने के लिए केवल दो विक्ति पहुचे, केवल दो विक्ति, और उन दो विक्तियों में एक गणितक गया था, और एक साधारण फटेहाल वस्तर पहने विक्ति था, फटेहाल विक्ति की जीन सीन अवस्ता देख कर, द्वारपाल उस पर क्रोधी थोकर उसे भगाने लगे, जाओ जाओ तुम से नहीं हो सकेगा, बड़े-बड़े विद्वान यहां धूल चाट कर जा चुके हैं, तो तुम किस खेत की मुली हो, चले जाओ यहां से, अचानक राजा की द्रश्टी उस युवक पर पड़ी, उसने द्वारपाल को बुलाया, और उसे बोला, उसे बुलाओ, युवक को राजा के सामने प्रस्टुत किया गया, युवक ने कहा महराज, मैं भी इस सुत्र को हल करना चाहता हूँ, राजा ने कहा ठीक है, पहले इस युवक को आउसर दिया जाए, तब उस युवक ने कहा नहीं नहीं महराज, पहले विध्वान व्यक्ति को आउसर दे यदि इन से नहीं हो सकेगा तभी मैं प्रियास करूँगा रजा बोले ठीक है अच्छी बात है आप आसन ग्रहन कीजिए और दूसरे व्यक्ति को पहले आउसर दिया गया वो गणितग्ये साम ढलते तक प्रियास करता रहा मगर उससे वो सूत्र हल नहीं हुआ अब उस युवक को बुलवाया गया युवक ने जाकर दूआर पर हात लगा कर धक्का दिया दरवाजा खुल गया महल करतल धोनी के साथ गुण चुठा राजा ने पूछा आप यह कैसे कर पाए युवक ने कहा महराज जब विद्वान व्यक्ति पूरे दिन जूज रहे थे तब मुझे लगा कि यह भी हो सकता है कि यह कोई बीजगनिती सूत्र ही ना हो और इसका दरवाजे से कोई सम्मंद ही ना हो और इसलिए मैंने दरवाजे को सिधा धकेल दिया क्योंकि आपकी सर्थ तो यही थी कि बीजगनिती सूत्र को हल करने के बाद ही दरवाजा खुलेगा लेकिन जब सूत्र हल ही नहीं हो रहा तो मैंने सोचा कि धकेलने में क्या बुराई है और इसलिए मैंने आते ही दरवाजे को धकेल दिया दोस्तों जीवन में कई बार हमरे साथ भी ऐसा ही होता है हमें लगता है कि समस्या बहुत अधिक बड़ी है और हम समस्या को हल करने में जुट जाते हैं जबकि वो समस्या होती ही नहीं है वो इस बीजगनिती सूत्र की तरह होती है यदि हम दरवाजे को धकेलने का प्रियास करते तो शायद दरवाजा खुल जाता मगर हम समस्या को सुल जाने के लिए प्रियास करते रहते हैं और समस्या है हमारी और बढ़ने लगती है तो कई बार ऐसा होता है कि जिन्दगी में समस्या होती नहीं है हम आगे बढ़ना रुक जाते हैं तो दोस्तो जीवन में कैसी भी समस्या आए ये कहानी हमें सिखाती है कि आगे बढ़ते रहो समस्या अपने आप स्वेते ही समाप्त हो जाती है यदि आप आगे बढ़ते हैं यदि आप आगे बढ़कर दरवाजे को धक्का देते हैं तो दरवाजा खुलता ही खुलता है तो बस इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं तो दोस्तो यह है वीडियो यह है कहानिया आपको अच्छी लगी हो यूस्पुल लगी हो तो करपया लाइक के बटन पर जरूर क्लिक कीजिए और यदि आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो करपया चैनल सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि इस चैनल पर हम लेकर आते हैं आपके लिए तरह तरह की धार्मिक जानकारिया हम रेमेडिज हम टिप्स और टेक्निकल नोलेज तो सब्सक्राइब करने पर आपको हमारे नए वीडियो की अपलोड लगातार निरंतर मिलती रहेगी तो अभी सब्सक्राइब के लाल बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजे तो एक नया वीडियो एक नई जानकारिय लेकर मैं आपका दोस्त नरैंद्र अगरवाल फिर मिलूंगा तब तक के लिए स्टे हेल्द इस्टे हैपी थैंक्यो फर वाचिंग माई वीडियो थैंक्स जैस्री राम जै हनुमार